देखिए, एक तो पहले ये बहुत शर्मनाक बात है कि ऐसा हम देश में देख पा रहे हैं कि इतने बड़े-बड़े त्योहारों पे ये सब चीज़ें हो रही हैं।
कि हिंदू लालची होता है, हिंदू नफरती होता है, हिंदू जो है ना हिंसक होता है, मतलब मारो मारो काटो काटो जानता है। अरे मेरे भाई, ए क्या बोलते पनौती जी, ए पप्पू मौलाना साहब जी, ए राहुल खान है।
आपको क्या लग रहा है दंगा क्या करता है? या तो अगले दिन किसी के घर में अम्मी या मम्मी बोलने वाला नहीं बचता है। दंगों का और कोई कोई और रिजल्ट नहीं आता है।
कहा जो अखिलेश यादव का बयान आता है, जो ट्वीट किए हुए हैं वो, कि जो है मुस्लिम एरिया से जो है यात्रा निकली, इसलिए मुस्लिम भाई भड़के। भाई मैं मुस्लिम भाइयों से एक बार खुल के पूछना चाहता हूँ, जो रियल में अपने आप को मुसलमान मानते हैं, दिखावे के मुसलमान नहीं है, क्योंकि मुसलमानों में कहा जाता है जिसका ईमान जिंदा वो मुसलमान है।
भारत है तो भारत रहने दो ना। अगर उसका आप चाह रहे हो कि टुकड़े ही टुकड़े करवाते रहो, जो शुरू से करवाते आए हो, आपने बहुत सुना होगा टुकड़े टुकड़े गैंग, ये कांग्रेसों का स्लीपर सेल है।
जस्टिस साहब, अब आपको जुडिशरी में रिफॉर्म लाना पड़ेगा। ये दंगे, ये मौतें, ये होती रहेंगी। अगर इसी तरह आपने लचकीले कानून रखे तो यही होता रहेगा। फिर हिंदू समाज को उतरना पड़ेगा, फिर मत कहना।
अब आप राहुल गांधी को देखो, ऐसा क्या हो गया कि उनको यूएस जाना पड़ गया? अभी आप देखेंगे पिछले यूएस पीछे यूएस होके आए हैं, क्यों होके आए हैं? क्योंकि उनको बाहर की फंडिंग चाहिए, यहाँ के टुकड़े टुकड़े गैंग को चलाना है, पालना है तो उनको पैसे देना होगा, तो इसके लिए वो बाहर जाते हैं।
और इस घटना के बाद आपने एक ऐसी एग्जाम्पल सेट करनी है, ऐसा दंड उनको देना है, एनकाउंटर, एनकाउंटर और सिर्फ एनकाउंटर होना चाहिए।
Bahraich में दुर्गा विसर्जन के दौरान जो हुआ उससे आज पूरा देश वाकिफ है। और इस साल गणपति विसर्जन हो या दुर्गा विसर्जन हो, ये सांप्रदायिक हिस्सा काफी भारी मात्रा में हमें देखने को मिल रही है। कहीं गणपति विसर्जन के दौरान पथराव हो रहा है तो कहीं दुर्गा विसर्जन के दौरान, और अगर इन्हें रोकने जाओ तो मौतें। नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15 और मैं हूं शुभांगी। अभी हम मौजूद हैं दिल्ली के सीपी में और हम बात करेंगे लोगों से कि ये सांप्रदायिक हिंसाएं कितनी जानलेवा हो सकती है। कि ये जो दंगे भड़काने की और ये जो सांप्रदायिक हिंसाएं और विसर्जनों के दौरान जो पथराव आजकल बहुत ज़्यादा हो गया है, इसके पीछे क्या कोई साजिश है? क्योंकि गणपति विसर्जन के दौरान भी हमने ये देखा केरल में, आंध्र प्रदेश में, और अब दुर्गा विसर्जन के दौरान भी हम ये देख रहे हैं।
देखिए, एक तो पहले ये बहुत शर्मनाक बात है कि ऐसा हम देश में देख पा रहे हैं कि इतने बड़े-बड़े त्योहारों पे ये सब चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, बहुत दुख लग रहा है ये सब जान के। पर मुझे तो ये समझ में नहीं आता है कि कांग्रेस किस मुंह से ये बात बोलती है कि ये बीजेपी करवा रही है। ये तो शुरू से गांधी का दिमाग है, ये गांधीवादी सोच है शुरू से जो चलती आ रही है। अगर आप बताओ ना, उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारा हुआ, क्या उस समय मोदी जी थे, उस समय योगी जी थे? भारत माता की छाती पर तार बिछवा दिए, एक तरफ पाकिस्तान बना दिया, एक तरफ बांग्लादेश बनवा दिया। उस समय तो योगी मोदी नहीं थे, उस समय अटल बिहारी वाजपेयी भी नहीं थे जो खड़े थे उस समय। कौन था? गांधी, नेहरू।
है ना। अब उसके बाद जब बात की जाती है हैदराबाद को छुड़वाने के टाइम में, उस समय नेहरू जी खड़े हो जाते हैं, नहीं वो तो निजामों का इलाका है भाई। अरे क्यों? अगर तो भारत को क्यों बता रहे हो, फिर इसको भारतीय क्यों बना रहे हो, इसको हिंदुस्तान क्यों बनवा रहे हो? भारत है तो भारत रहने दो ना। अगर उसका आप चाह रहे हो कि टुकड़े ही टुकड़े करवाते रहो, जो शुरू से करवाते आए हो, आपने बहुत सुना होगा टुकड़े टुकड़े गैंग, ये कांग्रेसों का स्लीपर सेल है, आतंकवादी स्लीपर सेल यूज करते हैं ये हमला करने के लिए। कांग्रेस इनको स्लीपर सेल की तरह यूज करती है कि देश में दंगे फैलाए जाए, और क्या है यार, आप एक बात बताइए ना, उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुआ, क्या मतलब था जहाँ पे राजीव गांधी खड़ा होकर बोल रहा है कि एक पेड़ गिरता है तो आसपास की जमीन ज-, वो जल्दी जरूर हिलती है।
सांप्रदायिक दंगे।
आप इतने बड़े ओहदे में होके अगर आप ये बोल रहे हैं तो आपको शर्म आनी चाहिए। जनता को उकसाया, जनता को भी नहीं, वो जो होता है ना शैतानी तत्व को उकसाया गया कि आप ये पैसे लो और ये करो। अब आप राहुल गांधी को देखो, ऐसा क्या हो गया कि उनको यूएस जाना पड़ गया। अभी आप देखेंगे पिछले यूएस, पीछे यूएस होके आए हैं, क्यों होके आए हैं? क्योंकि उनको बाहर की फंडिंग चाहिए, यहाँ के टुकड़े टुकड़े गैंग को चलाना है, पालना है तो उनको पैसे देना होगा, तो इसके लिए वो बाहर जाते हैं, इटली जाते हैं, हर जगह घूम के आते हैं। क्यों? ये घूमने नहीं जाते हैं, ये कोई बहुत बड़ा हमारे लिए, ये तो प्रधानमंत्री तो है नहीं कि बाहर जाएगा तो वहाँ के उसको बताएंगे कि नहीं ये वाला कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते, ये कर लेते, नहीं, वो जाते हैं उस चीज़ की फंडिंग के लिए, उस चीज़ की प्लानिंग के लिए। बाहर के लोग शुरू से हमारे ऊपर क्यों कर पाए राज, क्यों? क्योंकि हम अपने दोगले थे, हमने इन दोगलों को राज दे रखा है कि तुम लोग बैठो राज करो, और ये दोगले हमारे ही पीठ पे छुरा भोगते आए हैं शुरू से लेके अंत तक। हमें आज सतर्क होना बहुत ज़रूरी है भारतीयों को कि अगर हमें अपना घर सुख से चलाना है, अगर हम चाहते हैं खुशी से अपना त्यौहार बना सके, इन दोगलों को, खास करके इस गांधी परिवार को सबसे पहले भगाओ। दिल्ली में सबसे बड़ा घर जो सेवन रेस कोर्स में है, दूसरा नंबर, पहला तो मोदी जी रहते हैं जहाँ प्राइम मिनिस्टर रहता है, दूसरा जो है वो सोनिया गांधी के पास है। अरे जो देश के दोगलों को आप इतना बड़ा चीज़ दे रहे हो तो वो क्या करेंगे? यही करेंगे, उनको राज से हटाओ सबसे पहले अगर देश को बचाना है तो। अगर आप सांप्रदायिक दंग-, दंगों की बात करते हो वो कैसे हटेंगे? जब हम आपस में एक दूसरे को भाई भाई बोलना लगेंगे, चारा चारा करने लगेंगे तो नहीं होगा। ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लग रहा है कि प्रशासन इस चीज़ में ढीला पड़ रहा है तो ये तो हमें भी खड़ा होना होगा ना। आप क्या चाह रहे हो कि अगर, अगर आप सोचो, मेरे लिए सिखों के लिए सबसे बड़ी बात क्या है, मेरी पगड़ी। आज दो बंदे उतार के पगड़ी चली जाए, मैं क्या पुलिस को रोता रहूँगा? पुलिस को भी तो टाइम लगेगा। पुलिस ऐसा थोड़ी है कि इस गली में ही पुलिस खड़ी है, उसको मैं फ़ोन करूँगा थोड़ा टाइम तो लगेगा आने में, पर मेरी तो इज्जत चली गई ना। इसके लिए कौन जिम्मेवार है? मैं खुद जिम्मेवार हूँ। यहाँ जो साथ खड़े हैं वो खुद जिम्मेवार है कि मैं उसकी सुरक्षा नहीं कर पा रहा हूँ। तो इसके लिए हमें खुद सबसे पहले जो है हमें खुद आगे बढ़ना होगा कि अगर कोई दंगा हो रहा है उसको रोकने के लिए खुद हमें सबको आगे आना होगा कि भाई रोको इसे, नहीं रोकोगे आपको क्या लग रहा है दंगा क्या करता है? या तो अगले दिन किसी के घर में अम्मी या मम्मी बोलने वाला नहीं बचता है। दंगों का और कोई, कोई और रिजल्ट नहीं आता है। हर किसी को ये समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको फिर भी लग रहा है कि आप सुसाइड स्क्वाड बनकर चलना चाहते हो, अपने ऊपर बम लगाना चाहते हो, तो बहुत बड़-, बड़ी बात है। बॉर्डरों पे जाओ, हमारी बीएसएफ बहुत तैनात है, आपकी हिम्मत है तो वहाँ बंदूक चलाओ, हिम्मत है बम चलाओ, आपको वहाँ मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा।
मैं आपसे पूछना चाहूँगी हाँ। कि ये जो सांप्रदायिक दंगे और विसर्जनों के दौरान पथराव जो बढ़ गए, ये सिर्फ हिंदू पूजाओं में ही क्यों देखी जा रही है?
क्योंकि हिंदू सहिष्णु बर्दाश्त कर लेते हैं, सह लेते हैं, जवाब नहीं दे पाते हैं, सीधे साधे होते हैं। सीधी मायने में कहा जाए तो देवता होते हैं। इनको झगड़ा झंझट पसंद नहीं है, ये शांति प्रिय होते हैं। इनको मारो मारो काटो काटो नहीं आता है। ये जो राहुल गांधी जी संसद भवन में खड़ा के कहते हैं, खड़ा होकर कहते हैं कि हिंदू लालची होता है, हिंदू नफरती होता है, हिंदू जो है ना हिंसक होता है, मतलब मारो मारो काटो काटो जानता है। अरे मेरे भाई, ए क्या बोलते पनौती जी, ए पप्पू मौलाना साहब जी, ये राहुल खान है, ये अपना गांधी टाइटल ना फेंक लगाते हैं। ये राहुल खान है, मौलाना साहब है। अरे मौलाना राहुल खान साहब, आपको इतना पता होना चाहिए, आपका कार्यकाल में जम्मू कश्मीर से एक दिन में 10 लाख हिंदुओं को मार के भगा दिया गया। अगर ये नफरती होते, अगर ये काटो काटो जानते ना, तो भगाया नहीं जाते, वहीं पर मार, वहां पर जवाब देते, उनको पिटाई करते जो उनको भगाने का काम किए थे। 10 लाख यहाँ एक दो है, 10 लाख हिंदुओं को मार के एक दिन में भगा दिया। तो ये नफरती जो है ना, ये झूठ बोलते हैं। हिंदू जो है ना असल में देवता होता है, वो जो है ना सह लेता है, सहिष्णु होते हैं, सह लेते हैं। कोई भी अत्याचार करो तो सह लेते हैं। और दूसरी बात, भुलक्कड़ होते हैं, भूल भी जाते हैं, ऐसा बात नहीं है, भूलते भी बहुत जल्दी है। देखिए 1984 आज हम भूल गए, आज हम उनको भर भर के कांग्रेस को जिता दिया ना पंजाब में, तो हम भूल चुके हैं, हम भुलक्कड़ हैं। और हिंदू लोगों ने देखिए, सत्य सनातन धर्म को बचाने के लिए करपात्री जी महाराज गए थे संसद भवन का घेराव करने के लिए, तो इंदिरा गांधी जी तर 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 साधु संतों को ऊपर गोली चलवा दिए, तो वो भूल गए, 10,000 साधु संतों को जान से मरवा दिए। ये रोते रोते करपात्री जी महाराज लाश उठाए थे, क्या श्राप दिए थे ये गांधी फैमिली को, हाँ, तो वो भूल गए हिंदू लोग। और आज जो है ना, ये जो ये वो भूल गए, ये भूल गए, तो हम लोग भुलक्कड़ हैं, हम लोग जल्दी भूल जाते हैं। कोई भी आ, मारता है पीटता है ना, तो हम लोग जल्दी से भूल जाते हैं। तो ऐसे ही हिंदू हैं, देवता हैं, इन लोग भूल जाते हैं, आज मारो कल भूल जाते हैं। तो इसलिए इनका मन बढ़ गया है और ये जानते हैं कि भूल जाते हैं जी, ये चक्कर है।
शुक्रिया। सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से हमने देखा कि या गणपति विसर्जन हो या दुर्गा विसर्जन हो, आज तो बहराइच का केस सामने आ गया है, पर ऐसी बहुत सारी चीज़ें हम आ, स-, आ, केरल या आंध्र प्रदेश में या पश्चिम बंगाल में भी देख रहे हैं, तो क्या हिंदू अपने देश में ही सुरक्षित नहीं है?
सर मैं पश्चिम बंगाल और अदर स्टेटों में ना जाके मैं पहले हिंदुस्तान की बात करता हूँ। जिन देशों में कहा जाता है कि हिंदू की जनसंख्या 110 करोड़ है, गैर बिरादरी की जनसंख्या 40 करोड़ है या 35 करोड़ है। सर यहाँ सबसे बड़ी बात अगर हम देखी जाए ना, देखें अगर हम समझें, तो कुछ लोग हैं जो अपने लालच में आके लोगों का ब्रेन वॉश कर रखा है, ठीक है। और इन लोगों को जैसे कहते हैं ना, एक एग्जांपल लेते हैं, सर सुअर को गंदगी के अलावा गंदगी पसंद आती है, अच्छी जगह नहीं, वैसे ऐसे ही कुछ लोग बैठे हुए हैं, उनको सिर्फ गाली समझ में आती है, उनको लात समझ में आती है, उनको इज्जत रास नहीं आती, ठीक है।
जैसा कि जैसा कि आपने देखा, कहा जो अखिलेश यादव का बयान आता है, जो ट्वीट किए हुए हैं वो, कि जो है मुस्लिम एरिया से जो है यात्रा निकली, इसलिए मुस्लिम भाई भड़के। भाई मैं मुस्लिम भाइयों से एक बार खुल के पूछना चाहता हूँ, जो रियल में अपने आप को मुसलमान मानते हैं, दिखावे के मुसलमान नहीं है, क्योंकि मुसलमानों में कहा जाता है जिसका ईमान जिंदा वो मुसलमान है, ठीक है। लोग इन लोगों का ईमान भी मर चुका है। आप लोग जब ताजिया निकालते हो, आप लोग जो अपना कोई भी मुसलमान त्यौहार मनाते हो, क्या कोई भी हिंदू पथराव करता है, या कोई भी हिंदू उसका विरोध करता है, या कोई भी हिंदू आपके आपके त्योहारों में हस्तक्षेप करता है? नहीं करता। मगर कुछ नाली के कीड़े ऐसे हैं कि अगर कोई यात्रा निकल रही होती है तो उनको पत्थर मारने में मजा आता है। आप सवाल पूछिए।
हाँ, आप कुछ बोलना चाहते हैं?
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये भाई साहब जैसे बोल रहे हैं नाली का कीड़ा है, अरे भैया ऐसा कुछ नहीं है, ये सब गुंडे पाल के रखते हैं। जैसे आप मोटरसाइकिल जो चलाते हैं ना, मोटरसाइकिल को खोलने के लिए पेच पा, पाना, पेचकस, स्क्रू ड्राइवर, सब जरूरत होता है कि नहीं? हाथ से खोल पाएंगे कि आप मोटरसाइकिल बनाएंगे, रिपेयरिंग करेंगे तो? वैसे ही ये जो छुट भैये नेता जो होते हैं ना, जैसे टोटी भैया है ना, टोटी भैया हुआ, इस टाइप का केजरीवाल जी हो गया, इस टाइप का जो इन लोग जो है ना, इन लोग गुंडे को पालते हैं, है ना। ये इनका काम करते हैं, दंगा कराने का काम, कहीं बम फोड़वाना हो, इलेक्शन का टाइम में किसी का पिटाई करना हो तो कौन करेगा? ये पेचकस है, पाना है, ये गुंडा लोग इनका, तो इन्हीं लोग के थ्रू वो काम करवाते हैं। तो ये जो एक्टिव हो गए हैं जगह जगह, ये सारे टोटी भैया का आदमी है। ये गलतफहमी में मत रहे। हम ये बात कह रहे थे, ये बात मैं बोलना भूल गया था कि टोटी भैया का बाबूजी जो है, ये बोलते हैं ना कि बलात्कार करते हैं लड़के तो उनसे गलती हो जाती है, बोलते बोले थे ना उनका बयान था, मुलायम सिंह जी यादव जी बोले थे।
हाँ, ये मुलायम यादव का बात है।
तो ये टोटी भैया जो है ना और डिम्पल भौजी जो है ना, इनका बाबूजी गोली चलवा दिए थे राम भक्तों पर, सरजू नदी का खून लाल कर दिए थे, सब भूल गए। आज का किए भूल करके हिंदू लोग उनको उन थर्टी नाइन सीट दे करके, उनको थर्टी सेवन सीट दे करके उनको मजबूत कर दिए। लोकसभा का लोकसभा का सैंतीस सीट दे करके उनको मजबूत कर दिए। आज हम मोदी सरकार को बैसाखी पकड़ा दिए, वो वो मजबूत फैसला नहीं ले पा रहे हैं, योगी बाबा मजबूत फैसला नहीं ले पा रहे हैं, तो गलती हम हम किए ना, हम भूल चुके हैं। राम भक्तों पर गोली चलवा दिया। अरे भैया राम, श्री राम प्रभु, श्री राम प्रभु क्या चीज है? अरे गुरबाणी कहती है, गुरबाणी में लिखा हुआ श्री राम प्रभु का नाम पच्चीस सौ तैंतीस बार दर्ज है गुरु ग्रंथ साहिब जी में। हम दिन रात मत्था टेकते हैं। गुरु ग्रंथ साहिब जी में, गुरु ग्रंथ साहिब जी में वाणी है, सब सुख दाता राम है, दूसर ना ही न कोई। जितना वर्ल्ड में सुख देख रहे हैं ना, बीएमडब्ल्यू किसी के पास है, किसी के पास दस तल्ला घर है, किसी के पास ऐसो आराम का साधन है, सोना से भरा हुआ घर, रुपया पैसा धन दौलत, सब सुख देने वाला श्री राम प्रभु है।
सब सुख दाता राम है, दूसरा नाई न कोई। तो उस राम को जो है ना, उस राम भक्तों पर गोली चलवाने का काम ये टोटी भैया का बाबूजी किए थे। तो और हिंदू लोग कहाँ भूल चुके हैं ना। आज मोदी सरकार का देखिए, टांग किसी और के पास में है, हाथ किसी और के पास में है, गर्दन किसी और के पास में है, तो कैसे फैसला लेंगे मेरे भाई? और योगी बाबा कैसे फैसला लेंगे? तो त्वरित फैसला के लिए जाने जाते हैं, उनको मजबूत करते तब ना। सैंतीस सीट दे करके लोकसभा, यहाँ तक कि अयोध्या धाम में वो भी हरा दिए, और हरा दिए, कमजोर कर दिए। बोले ले बाबू तू बैसाखी पकड़ के चल, क्यों? हम उसको जिताएंगे जो राम भक्त पर गोली चलवाया था, हम उसको जिताएंगे, हम हिंदू हैं। तो भैया भूल गए हो, भूल गए इसलिए ना ऐसा काम किए। जो राम भक्तों पर गोली चलवाएगा, श्री राम प्रभु क्या चीज है पता है? श्री राम प्रभु को जो नहीं जाना, गुरु गुरु ग्रंथ साहिब जी में गुरु नानक देव जी कहते हैं, माथे तिलक हथमाला बाना, लोगन राम खिलौना जाना। राम को लोग खिलौना समझने लगे हैं आज का डेट में, ये गुरु नानक देव जी कहते हैं। तो भाई आप भूलना बंद करिए, जो जैसा करता है टिट फॉर टेट, जो जैसा भाषा में बात करता है उस भाषा में जवाब दीजिए। जो बोलता है नफरती है, आपको हिंसक बताता है, तो आप हिंसक बन जाओ ना, आप नफरती बन जाओ। आप क्यों इतना सीधा मत वोट दो उसको। जो इस टाइप का बात करता है, जो तोड़ने की बात करता है, उसको वोट मत दो। उसको एक ये, ये जो है ना उंगली, उंगली का पावर दिखाइए, वोट का पावर दिखाइए, ये वोट से उसकी पिटाई करिए, उसको एक वोट मत दीजिए। आप मजबूत कर दोगे और आशा रखोगे कि मोदी जी बचाएंगे, योगी जी बचाएंगे। अरे कहाँ से बचाएंगे उनको, तो आप कमजोर कर दिए, लंगड़ा कर दिए। जी।
ये मैं सर आपसे पूछना चाहूँगी, जब बरहा- बहराइच में हमें सांप्रदायिक हिंसा देखने को मिली और अब यूपी में उपचुनाव है तेरह नवंबर को, ये कितना इफेक्ट करेगा उसके ऊपर?
देखिए, क्या पहले तो इसका कंपैरिजन बनता ही नहीं है। एक लड़के की वहाँ मृत्यु हुई है और मृत्यु भी आम मृत्यु नहीं है, वो वो समझ लो एक तरह से आपके संविधान को ना, मतलब उन्होंने ऐसे जूते की नोक पे उछाल दिया उसको कि हमें आपके संविधान, आपके कानून में कोई विश्वास नहीं है, हम अपना शरीयत के हिसाब से इसको मारेंगे। और वो रातों रात नहीं हो गया ये चीज़। और मैं आपको एक चीज़ बोल देता हूँ, ये एक पैटर्न बन चुका है और ये उत्तर प्रदेश आज जो है एक कड़ी है समझ लो। और इससे पीछे देखोगे दिल्ली, आप देखोगे पश्चिम बंगाल, हर जगह जहाँ पे भी शोभा यात्रा निकलती है वहाँ इस तरह से आपको पत्थरबाजी, और ये लगातार एक पैटर्न के थ्रू हो रही है और प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू। इतना पत्थर सब रातों रात जो है छतों पे पत्थर आ जाते हैं, पेट्रोल बम आ जाते हैं, सब कुछ हो जाता है। ये हमारे सामने यहाँ ताहिर हुसैन जो आम आदमी पार्षद का पार्षद है, वो मतलब अपने शरों पर गुलेल लगा लगा कर उसने पूरी तैयारी की हुई थी। समझ लो ये कोई छोटा नहीं है। आप समझ लो कि एक इंसिडेंट से आप इसको इसको जस्टिफाई कर दोगे कि यहाँ हुआ है सिर्फ, नहीं। अब मैं आप
मतलब हर विसर्जन और हर प्रोसेशन से पहले ये तैयारियां होती है।
सिर्फ यही नहीं, इसमें अगर एक कड़ी, इसमें कौन मरा, कौन? हिंदू। लव जिहाद का शिकार बनते हैं, मरता कौन? हिंदू। इसके बाद कोई आतंकवादी विस्फोट कहीं पे होता है, कुछ भी, अगर अभी तो नहीं हो रहा, मगर इससे पहले कौन मरता रहा? हिंदू मरा। अब यहाँ से आपको पूरा सिस्टम क्लियर होगा आपको। अब मैं सीधे शब्दों में कहूंगा, भारत में अघोषित गृह युद्ध की शुरुआत हो चुकी है। वो वन बाय वन, जैसे मैन टू मैन मार्किंग होती है ना, वो मार्किंग कर कर कैसे मार्किंग कर रहे हैं, वो आपके बीच में आ रहे हैं। कोई एसी मैन रिपेयरिंग के नाम पर, सर्विस के नाम पर, फल के नाम पर, सब्जियों के नाम पर, मीट के नाम पर, सब कुछ आज के टाइम पर आपके बीच में पूरा आपको पल पल की उनके पास आपकी जानकारी, आपकी जानकारी है, कितना किस परिवार में क्या हथियार है क्या नहीं है, यहाँ तक उन्होंने पूरा सिस्टम है उनके पास। क्योंकि आप सोए हो, आपके पास आज इमरजेंसी पड़ी होगी, लाठी भी नहीं निकलेगी। ये है आज का हिंदू। और फिर हम करेंगे हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र, मैं चिल्लाऊंगा हिंदू राष्ट्र होगा, फलाना होगा, कैसे होगा? पहले पता क्या था, पहले एक धर्म की शिक्षा जो होती थी ना, वो अनिवार्य होती थी। धर्म की शिक्षा ये नहीं कि मैं बताया जाता था कि बाकी वो हम सर धर्म संभाव की अगर बात करते हैं, वासुदेव कुटुंबकम की बात करते हैं, तो सबसे पहले था धर्मो क्या अहिंसा परमो धर्मा। मगर उसके बाद क्या है, अगर उसको आगे वाला देखा तो धर्म की रक्षा के लिए हिंसा अगर करनी पड़ी तो वो जरूरी है, वो भगवान भी कहता है। अब हमारा धर्म क्या है, हमें हमें एज ए हिंदू एक हमें होना चाहिए था कि नारी शक्ति, नारी सम्मान के लिए, देश, ब्राह्मण और उसके लिए गो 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 रक्षा के लिए आपको अगर जान भी निछावर करना पड़ जाए तो आप पीछे हटना नहीं, आप सीधे आपको मतलब वैकुंठ मिलेगा आपको अगर उसमें जाओगे तो। उसके लिए अगर काम करोगे, किसी नारी की इज्जत आबरू लूट रही हो, अगर वहां आप खड़े हो जाते हो तो आपको सीधे मोक्ष मिलेगा। ये कहा गया है हमारे धर्म के ग्रंथों में। इवन श्री कृष्ण ने कहा कि कर्म करना है तुम्हें। आज वो है ही नहीं। आज धर्म की शिक्षा नहीं है तो आपको एक वैकल्पिक तौर पर, वैकल्पिक तौर पर आपको पुलिस को की तरफ निर्भर रहना पड़ रहा है। अगर धर्म की शिक्षा सबको हो, मुझे हो, इनको हो, इन भाई साहब को हो, क्या कोई भी स्त्री, कोई भी बच्ची, क्या उसके ऊपर कोई उंगली भी उठा सकता है? कोई उसको बुरी नजर से देखेगा भी नहीं देखेगा, अगर उसने धर्म की शिक्षा ली होती। आज इसी दिल्ली में साक्षी नाम की लड़की को सारे रोड चल रहा है, लोग चल रहे हैं और वो चाकू का उसका दिमाग में खोप रहा है। एक का पुरुषार्थ नहीं जागा कि उसको बचाया जा सके। एक का, एक आदमी कोई धर्म की शिक्षा जिसने ली होती वो खड़ा हो जाता, उसको दापड़ जापड़ जाकर कितनी सी जान थी उसकी, मगर बच जाती ना उसकी जिंदगी। ईव टीजिंग करने वाले अगर
आजकल तो लोग वीडियो बनाने में पहले
मैं मैं कहता हूँ ईव टीजिंग करने वाले लड़की गुजर रही है और ईव टीजिंग करने वाले चार लफंडर अगर कोई खड़े हैं, और मैं कहता हूँ चार नहीं तीन लड़के ही वहां से अगर गुजर जाएं, वो देख लें, अगर उन्होंने धर्म की शिक्षा ली है, वो झापड़ मार मार के ही उनका मुंह लाल कर देंगे। दूसरी बारी वो खड़े खड़े नहीं होंगे। क्या पुलिस की जरूरत पड़ेगी?
आज यही है कि हमने अपने धर्म की शिक्षा खो दी, इसकी वजह से ये जो मलेच्छ लोग हैं या ये जो अधर्मी लोग हैं, ये हम पर हावी हो रहे हैं, ये हमारे घर तक आज उतर आ रहे हैं, क्योंकि बेटियां बच्चियां उस तरह का दिमाग नहीं है, उनको बहला फुसला कर लव जिहाद के नाम पर उनको टारगेट किया जा रहा है। आज ये जो घटना हुई है ना, ये हिंदू समाज की आंखें खोलने वाली घटना है और इसको पैटर्न की तरह दो कि अभी गया खून उबाल मारा और उसके बाद आप सो गए घर में जाकर, नहीं। और अब मैं एक चेतावनी, चेतावनी किसको? सरकार को, हमारी जुडिशरी सिस्टम को, कि आपके लचकीले कानून की वजह से कन्हैया लाल का गला काटा था, आज तीन साल के बाद उस, उसके आरोपी को जमानत मिलती है, वो बाहर घूम रहा है। क्या ये बढ़ावा नहीं है? आप क्या एक जहर देखकर मौत को और टुकड़े करने वाली मौत को आप एक पैमाने में तोल रहे हो, और फिर आप कह रहे हैं कि हमने बाहर न्याय, न्याय संहिता बना ली। मोदी सरकार उसके लिए अपनी पीठ थपथपाती है, आपको उसके लिए कैटेगरी वाइज करनी पड़ेगी। उन जो जितना हीनियस क्राइम है उसके अकॉर्डिंगली आपको सजा, उसको देख, उसको उस दायरे में रखना पड़ेगा। ऐसा उसको दंड दो कि आने वाली उसकी सात पुश्तें भी उस तरफ देखे ना। आप एक नजर में सात साल में उसको भी तीन साल में जमानत, जो पैंतीस टुकड़े कर रहा है उसको भी तीन साल में जमानत। वाह रे वाह, ये है हमारा। और इनसे बातें करवा लो, उलूल जुलूल टिप्पणियां करवा लो हमारे जस्टिस साहब से। जस्टिस साहब, अब आपको जुडिशरी में रिफॉर्म लाना पड़ेगा। ये दंगे, ये मौतें, ये होती रहेंगी। अगर इसी तरह आपने लचकीले कानून रखे तो यही होता रहेगा। फिर हिंदू समाज को उतरना पड़ेगा। फिर मत कहना कि यहाँ हिंदू मुस्लिम हो गया। वो जिम्मेदार आप हो। चार करोड़ केस पेंडिंग है, न्याय के लिए लड़ते रहते हैं। बच्चियां जिनका बलात्कार होता है, गैंग रेप होता है, वो कोर्ट में अपनी चप्पलें घिसती हैं उनके परिवार वाले पीछे से, और उनको बत्तीस साल के बाद जो है ना वो उसका अजमेर शरीफ का उन, उन, उन लड़कियों का अभी क्या सजा मिली है उनको? क्या वो जस्टिफाई किया जा सकता है उन बच्चियों के साथ, उनके परिवारों के साथ? और फिर करेंगे हमारा देश महान है, ऐसे नहीं बनेगा। दंड जो है वो क्राइम के अनुसार देना पड़ेगा, तभी इस पे अंकुश आएगा, अदरवाइज नहीं। बाकी, बाकी ये कहूंगा कि दोबारा योगी जी, आपके हाथ में सुख उत्तर प्रदेश है, और इस घटना के बाद आपने एक ऐसी एग्जाम्पल सेट करनी है, ऐसा दंड उनको देना है एनकाउंटर, एनकाउंटर और सिर्फ एनकाउंटर होना चाहिए, और उसमें सिर्फ वो लोग जिसने गोली मारी है वहीं तक नहीं, जो जो उसमें प्लानिंग में शामिल हैं, जिन्होंने ये अपना अधिकार समझ लिया है कि मैं किसी धार्मिक मतलब हिंदुओं के त्यौहार के ऊपर उसकी जो भी शोभा यात्रा जाती है उस पर पत्थर मारने का मुझे हक है, अगर ये समझकर वो अगर प्लानिंग बनाता है, हर एक आदमी को एनकाउंटर होना चाहिए इसमें। अब उससे बिना नहीं, नहीं तो हिंदू समाज जो है ना, इसका जो है ना, उन्होंने तो वहाँ के लोगों ने तो पूरा चेतावनी दी है, मगर ये अब समझो एक जो है ना पानी अब सर से ऊपर आ चुका है हिंदू के लिए। ये ना हो कि हमारा देश जो है ना तीसरी इकॉनमी की तरफ जा रहा है और यहाँ कोई बड़ा ही एक्ट हो जाए, उसका जिम्मेदार सरकार और जुडिशरी सिस्टम होगा।
मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जिस तरह से सांप्रदायिक हिंसाएं बढ़ रही है, हिंदुओं की शोभा यात्राओं पर पत्थरबाजियां हो रही है, ये किस तरह से एक राजनीति के गलत चेहरे को दिखा रही है?
एक बात बताओ आप, आज तुम्हें इसमें एजेंडा लग गया कि ये एजेंडा है, ये बीजेपी और ये वो हिंदू मुस्लिम हिंसा हिंसा दिख रही है।
सर, मैं आपसे
जब रियासी के अंदर, जब रियासी के अंदर जब हत्याकांड हुआ था तब कहाँ गए थे आप लोग? जब उधर बच्चों को, उन बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को जब मुसलमान नाई ने काट करके ईद वाले, ईद के समय पे भाई साहब फेंक दिया था, तब तुम लोग कहाँ गए थे? जब कश्मीर के अंदर हिंदुओं का और हिंदू औरतों का, हिंदू बच्चों का अजानों से, अजान होती है ना जिन माइकों से, उन, उन माइकों से आवाज आ रही थी, तब तुम लोग कहाँ थे? जब मेवात में हिंदुओं को घेर करके मार रहे थे तब तुम कहाँ थे? भैया अगर जिस तरीके से पीलागढ़ी के अंदर एक मुसलमान व्यक्ति ने चार साल की बच्ची का बलात्कार करा, जैसे पीलागढ़ी के अंदर साढ़े तीन साल की बच्ची का एक मुसलमान व्यक्ति ने बलात्कार करा, हमने तो अपने महादेव को जल के साथ साथ अपना शीश भी चढ़ा रखा है। हम तो चाहते तुम एक बार आमने सामने और फैसला हो जाए भाई साहब, ऐसे नहीं देख सकते। तुम्हारे बाप का राज नहीं है। जहांगीरपुरी में तुम पत्थर बरसाओ, मेवात में तुम पत्थर बरसाओ, मुंबई में उस हिंदू लड़की ने एक झंडा का निकाल दिया अपनी कार से, तुमने उस हिंदू लड़की का कांदोवली के अंदर मुंबई में सर फाड़ दिया। ये ऐसा नहीं चलेगा आपको। आप हमारी शोभा यात्रा ही निकलने दोगे। नौ के नौ दिन की बता रहा हूं मैं आपको, नौ दिन नौ दुर्गे झंडे वाले मंदिर से जोत लेकर के जा रहे थे चालीस पचास बंदे अपनी छबील मैया रानी के नौ दिन के लिए, पे ही मांस फेंक दिया था। पूरी वीडियो है, प्रमाण है। मांस फेंकने वाला सिख को नहीं था, जाट को नहीं था, गुजर को नहीं था, बनिया को नहीं था, दलित को नहीं था, या मुसलमानी को था, क्योंकि मुसलमानों को हिंदुओं से दिक्कत है, इसलिए बोल रहा हूं मैं आपको। भाई साहब दिल्ली दंगे देखे थे, हिंदुओं को कैसे मारा जा रहा था, है? तुमने एक बच्चे को घुसड़ करके उसके छाती पे सोलह गोली मार दी और एक गोली सर के अंदर मार दी। इतने ही बड़े तुम अपने कौम के पक्के हो ना, तो साले बार बोल करके आ जाओ ना, एक बार बोल करके आ जाओ, इतने बड़े मर्द हो तुम लोग।
ऐसे नहीं अपने बच्चों के बलात्कार दे सकते। नरसिंहानंद महाराज जी ने एक बयान दिया तो कानून है देश के अंदर, कानून है भाई, कानून कहाँ घुसेड़ दिया तुमने, संविधान कहाँ घुसेड़ दिया तुमने? कानूनी कंप्लेंट करो ना। ये सरिया को मानने वाले और हम संविधान को मानते रहे। भैया देखो सीधी सी बात है, मेरे घर में मेरे चार बच्चे, अगर कोई जिहादी मेरे घर में घुस गया तो भैया मैं 112 पे कॉल नहीं करूंगा, हाँ 112 आजा मेरे बच्चे बचा लें, उसी टाइम साले को फाड़ करके दो टुकड़े कर दूंगा, फिर 112 को कॉल करूंगा, आजा एक इसको उठा करके ले जा। इसने मेरे घर में, इस आतंकी ने मेरे घर में आकर के हथियार रखे थे बच्चों पे, जो आज की डेट में चल रहा है। मेवात देख लो, कलकत्ता देख लो, बंगाल देख लो, केरला देख लो, कर्नाटक देख लो, जगह जगह मार रहे हैं। कश्मीर में देख लो ना, एक मुसलमान का बयान देखा, एक ही एक भी मंदिर नहीं बनने देंगे, मंदिरों से हमें दिक्कत होती है, मंदिरों से इनको दिक्कत होती है। मुसलमान का बयान है जी। मैंने कश्मीर में जाकर उस मुसलमान को पैसे ना दिए कि तू बयान दे, पूरी दुनिया देख रही है क्या बोल रहा है, एक भी हिंदू को कश्मीर में नहीं बसने दूं। कश्मीर पाकिस्तान में, कश्मीर पाकिस्तान में क्या जामिया बटला हाउस अब्दुल फजल के अंदर देख लो ना क्या हालत कर रखे हैं। क्यों भाई, जहां मुसलमान ज्यादा है वहां हिंदू रह नहीं सकता, और जहां हिंदू, हिंदू मतलब कि जहां पर हम लोग ज्यादा हैं ये कम है, वहां भाईचारे से रहेंगे। कोई भाईचारा नहीं है, कमरे खाली करवा रहे हरियाणा के अंदर से डट के कमरे खाली करवा रहे, पूरा बल्लमगढ़ पलवल खाली करवा दिया, कमरे खाली करवा रहे, मार्केट खाली करवा रहे, दुकानें खाली करवा रहे, सब कुछ हटवा रहे।
देखा आज किस तरह से हिंदू भड़का हुआ है। देश में हो रहे सांप्रदायिक हिंसा हो या फिर यूं कहे कि हिंदुओं की शोभा यात्राओं पर जिस तरह से पत्थरबाजी हो रही है, उसको लेकर आज का हिंदू शायद जाग चुका है, वो मुखर हो गया है, वो बोलने लग गया है। अब मैं ये सवाल आप पे छोड़ती हूँ, आप कमेंट करके हमें ये बताइए, क्या ये सांप्रदायिक हिंसा हिंदुस्तान जैसी जगह पे होना सही बात है? हमें कमेंट करके इसका ज-, उत्तर ज़रूर दें। आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे द न्यूज़ 15। नमस्कार।